Hello everyone, welcome back to my video. तो गाइज मैं बार बार इसलिए पूछती हूँ मुझे ये ड्रामा कंटिन्यू करना चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि ये ड्रामा ऑलरेडी बहुत सारे चैनल कर रहे हैं। अब एक क्लास हो गया, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, इसलिए मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि मुझे ये ड्रामा कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं। तो हम ये वाले पार्ट की स्टार्टिंग में देखते हैं। इससे पहले थोड़ा सा रिकैप, जहां पर लास्ट टाइम तक पैम के दिल में donovan के लिए कहीं ना कहीं फीलिंग आने लग चुकी थी। तो अब वाले पार्ट की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है पैम वहाँ पर टेबल पे मारिया वाला लॉकेट देखती है, मतलब donovan का लॉकेट वो चाहती है। और वहाँ पर लॉकेट के पीछे मतलब अंदर के साइड से लिखा हुआ था मारिया। उसके बाद वो सोचती कि ये ज़रूर इसकी गर्लफ्रेंड होगी। बाद में पैम सोचती कि मैं अगर इसकी गर्लफ्रेंड है तो मैं इतना ज़्यादा इनसिक्योर क्यों फील कर रही हूँ, जैसे कि मुझे कुछ फ़र्क पड़ता है, ऐसा वो सोचती है। और उसके बाद वहाँ पर एक बॉक्स था, वो उस बॉक्स को देखने की ट्राई करती है, लेकिन बाद में सोचती है नहीं नहीं, किसी का बॉक्स इस तरह से देखना तो अच्छी बात नहीं है, मैं अच्छा मैनेज नहीं है। तब यहाँ पर donovan आ जाता है। donovan पूछता है तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तो वो डरते हुए उठती है, बोलती है कुछ नहीं कुछ नहीं। donovan बोलता है तुमने इस बॉक्स को देखा? वो बोलती कि नहीं नहीं नहीं, पागल हो क्या, नहीं मैंने कुछ भी नहीं देखा, बोल के अपने चोरी को कवर करते हुए वो वहाँ से जाती है। उसके बाद donovan अपने कपड़े चेंज करने लग जाता है और मतलब कपड़े पहनने लग जाता है। उसके बाद दिखाया जाता है donovan पैम के सामने आता है और वो बॉक्स उसे देता है और वो बोलता है कि ये मैं तुम्हारे लिए लाया था। ये सुनने के बाद पैम शॉक हो जाती है और वो बोलती है कि नहीं नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। वो बोलता है मैं यहाँ पर तुम्हारे लिए कंफर्टेबल शूज़ लेके आया हूँ, चलो पहन के दिखाओ। वो स्माइल करती है और उसके बाद वही अभी वही चल रहा था, बेचारी के दिल में फीलिंग और भी ज़्यादा बढ़ने लगे थे। वो उस शूज़ को देखती है और वो बहुत महंगा लग रहा था। वो बोलती कि ये बहुत एक्सपेंसिव है और मैं ले नहीं सकती। तभी यहाँ पर donovan उसके सामने बैठता है, उसके पैरों को आगे करके उसे शूज़ पहना देता है और बोलता है कि मुझे पता नहीं है इसका साइज़ कैसा है, लेकिन देखने से ऐसा लग रहा है तुम्हें बहुत कंफर्टेबल फील हो रहा है। इसका प्राइस मैटर नहीं करता, मैं जिसके लिए लाया हूँ ना वो मैटर करता है। मैंने देखा था तुम्हारे पैर पे चोट आई थी लास्ट टाइम मेरे साथ काम करने की वजह से, तो इसीलिए ऐसा सोचो कि ये तुम्हारे लिए welcome gift है, welcome my manager बोलता है। तभी यहाँ पर पैम भी बड़ी प्यार से thank you बोलती है और यहाँ पर कुछ देर तक तो फिर से पैम के दिल की धड़कनें बढ़ने लगी थी। अब देखो ऐसा है कि donovan बहुत स्वीट है पैम के साथ, तो donovan की तरफ से एग्जैक्ट क्या है वो पता चल नहीं पा रहा, लेकिन पैम तो अब तक तो पागल हो चुकी है उसके लिए। मतलब वो फीलिंग होती है ना, वो बहुत ख़राब तरीके से उसके मन में आ चुकी है donovan को लेकर। दोनों के बातों को डिस्टर्ब करने के लिए पैम की मॉम कॉल करके उसे एजेंसी बुला लेती है। donovan और पैम दोनों ही एजेंसी चले जाते हैं। donovan भी पैम के मॉम से बात करना चाहता था, लेकिन यहाँ पर पैम अकेले अंदर चली जाती है। और यहाँ पर अंदर जाने के बाद शॉर्टकट में बताऊँ तो पैम की मॉम पैम को बहुत ज़्यादा सुनाने लगती है। मतलब जो पंगा हुआ था, एजेंसी का नाम ख़राब हो गया, कुछ लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दी, मतलब जो शूटिंग वाला कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, बड़ा वाला नहीं, और बहुत लॉस हुआ है एजेंसी को। और यहाँ पर उनको अच्छी तरह से पता है उनकी बेटी की गलती नहीं है, फिर भी अब पैम को बहुत ज़्यादा सुनाई जा रही थी और इरेस्पॉन्सिबल मैनेजर बोल देती है, जिस बात की वजह से पैम को बहुत बुरा लगता है। यहाँ पर donovan थोड़ा दूर से देख रहा था, उसे बस इतना पता है कि पैम की मम्मी ने कुछ बोला है पैम को, लेकिन क्या उसे आइडिया है नहीं। पैम बहुत अपसेट होकर बाहर आती है और यहाँ पर donovan उसका हाथ पकड़ के बोलता है कि क्या हुआ है मुझे बताओ। पैम उसके हाथ को ऐसे छुड़ा के ऊपर टेरेस की तरफ चली जाती है। तब यहाँ पर पेट को donovan पूछता है कि क्या हुआ है, पेट सारी चीज़ें बता देता है और उसके बाद donovan सीधा अपनी फ्यूचर मदर इन लॉ बोल सकते हैं उनके पास आता है, मतलब पा के पास जाके बोलता है कि प्रॉब्लम तुमने स्टार्ट की है और तुम पैम को क्यों डांट रही थी। और तभी यहाँ पर वो बोलती कि मैंने क्या प्रॉब्लम स्टार्ट की। तो यहाँ पर donovan सीधा सीधा बोलता है तुम्हारा कुछ पंगा था कुछ राइवल्स के साथ और इसका फ़ायदा उन लोगों ने उठाया और इसमें पैम की क्या गलती है, उसे क्यों सुना रही हो। यहाँ पर यहाँ पर donovan और एजेंसी की इमेज बहुत ख़राब हो चुकी थी और यहाँ पर ना लोग पैम को ऐसा बोल रहे थे, मतलब एजेंसी की जो ओनर की बेटी जो यहाँ पर एक हॉट मॉडल को फंसा रही है, इस लाइक विदेशी माल को फंसा रही है, not in a bad way, लेकिन आप लोग समझ जाओ, विदेश से आया हुआ लड़के को ऐसे अपने जाल में फंसा रही है, ऐसे ऐसे बहुत सारी चीज़ें ट्रेंड कर रही थी। और यहाँ पर ये सारी चीज़ें क्लियर करने के लिए डा रेडी थी। डा आपको याद है एपिसोड वन टू में जो डायरेक्टर थी जो हमारे हीरो donovan पे फिदा हो गई थी, जेसिका नहीं दूसरी वाली, तो उसने बोला है कि अगर donovan उसके साथ डिनर करेगा तो वो सब कुछ क्लियर करवा देगी। यही चीज़ें पा बोल रही थी। donovan बोलता है कि प्रॉब्लम तुमने क्रिएट की है तो अब सॉल्व भी तुम करो, अगर इतना शौक है तो तुम जाओ डिनर में, मैं क्यों जाऊंगा। वो साफ साफ मना करके बाहर आ जाता है। टेरिस में आने के बाद पैम बस रोए जा रही थी रोए जा रही थी। यहाँ पर वो बोलती कि प्लीज़ तुम जाओ, मुझे कुछ देर ऐसे अकेला छोड़ो। यहाँ पर donovan बोलता है कि आज सूट है नहीं तो चलो मैं तुम्हें कहीं और ले जाता हूँ, मैं तुम्हें रोकने वाला हूँ नहीं। उसके बाद दिखाया जाता है एक स्पोर्ट क्लब में। यहाँ पर आ जाने के बाद donovan पैम को बहुत सारे गेम खेलने के लिए बोलता है। तो बेसिकली क्या था ना donovan का कंसेप्ट, अगर एक्सरसाइज करोगे ना तो आपका स्ट्रेस कम हो जाता है, उसके हिसाब से ये था। तो यहाँ पर पैम वही करना स्टार्ट कर जाती है और वो कुछ ही सेकंड में बहुत सारी चीज़ें भूल जाती है, मतलब क्या था आज वो सारी चीज़ें भूल गई, बहुत सारे गेम खेलती है। और सबसे मेरा फेवरेट गेम आपको भी पता चल गया, जिसके चक्कर में दोनों काफ़ी करीब आ गए थे और पैम के दिल की धड़कनें बहुत बढ़ रही थी। यहाँ पर जब ऐसे बॉक्सिंग वाला गेम खेल रही थी ना पैम, उसके हाथ पे चोट आई थी, तो यहाँ पर donovan उसका बहुत केयर दिखा रहा था, लेकिन बाद में पता चलता है कि पैम ये सब मजाक कर रही थी। और यहाँ पर donovan बोलता है मुझे लगा था तुम्हें सच्ची में चोट आई होगी। सारे गेम्स खेलने के बाद दिखाया जाता है पैम और donovan बैठ के बात करना स्टार्ट कर जाते हैं। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जो पैम थी वो अपनी लाइफ मतलब वो बचपन बारे में बताने का स्टार्ट कर जाती है। मतलब बाकी बच्चों की तरह उसकी लाइफ बिल्कुल भी नहीं थी। ग्रैंडपा बहुत स्ट्रिक्ट थे और यहाँ पर वो उसे कुछ खास करने देते नहीं थे। तब उसे लगता था कि ग्रैंडपा उसे प्यार नहीं करते, लेकिन बाद में पता चला कि ग्रैंडपा को डर था कुछ खेलते टाइम उनकी पोती को चोट आ गया तो वो इस चीज़ को बर्दाश्त कर नहीं पाएंगे। मतलब होता है ना, मैं अपनी पोती को प्रोटेक्ट कर नहीं पाया, ऐसी वाली फीलिंग आएगी। इसलिए उन्होंने हमेशा बहुत सारी चीज़ों के लिए पैम को रोका हुआ था गेम खेलने के लिए, और अभी वो सब कर रही थी। यहाँ पर वो अपनी मॉम के बारे में ही बताना स्टार्ट करती है। शायद यहाँ पर वो बोलती कि मेरी मॉम कभी मुझसे प्यार करती ही नहीं थी, बस उनके अंदर एक गिल्ट है जो वो कभी मेरा ख्याल रख नहीं पाई, तो इसीलिए वो अपने साथ काम करने दे रही है मुझे, मुझे बस ऐसा ही लगता है, ऐसा वो बोल रही थी। और वो बोलती कि मैं बहुत ख़राब मैनेजर हूँ। तो अभी यहाँ पर donovan उसके हाथ पकड़ के बोलता है कि एटलीस्ट तुम तुम्हारी मॉम के साथ काम करने आए, इसीलिए तो तुम मैं तुमसे मिला, तुम मुझसे मिली, तुम मेरी मैनेजर बनी, मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ, ऐसा वो बोलता है। तब यहाँ पर पैम को इस चीज़ फिर से बहुत अच्छी लगती है और वो बोलती है मनी मन की ये सब क्यों हो रहा है, क्या मैं इसके लिए कुछ फील करती हूँ, इसी बात की वजह से आज मैंने अपने लाइफ की सबसे बड़ी सीक्रेट इतनी इजीली इसके सामने रख दी। मतलब होता है ना, बहुत कंफर्टेबल फील करने के बाद अपने दिल की बातें उसने बोल दिया, ऐसा वो सोच रही थी। तो हमें दिखाया जाता है नेक्स्ट वाला सीन जहाँ पर घर पहुँचने के बाद पैम को donovan कॉल करता है और वो बोलता है कि मैं पहुँच गया। पैम बोलती कि तुमने अभी तो मुझे मैसेज किया था। donovan बोलता है तुम्हारे हाथ पे थोड़े से चोट आए थे तो मुझे लगा तुम टाइप रिप्लाई नहीं कर पाओगी, इसीलिए मैंने कॉल किया, ऐसा वो बोलता है। पैम बोलती है कि कुछ नहीं, ठीक हूँ मैं, मैंने बस दो दिन काम किया है तुम्हारे साथ और मेरे सर पे चोट आया, हाथ पे चोट आया, मुझे पता नहीं चल रहा कि मैं सर्वाइव कर पाऊँगी या नहीं। तभी यहाँ पर donovan बोलता है कि फ़िक्र मत करो, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ, जब तक मैं हूँ तुम्हें कोई कुछ कर नहीं सकता, तुम्हारे साथ कुछ होगा नहीं, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूँगा। ये सुनने के बाद उसे बड़ा अच्छा लगता है और यहाँ पर वो एक्सप्रेस नहीं करती लेकिन हम देख सकते हैं, हमें दिखाया जाता है यहाँ पर donovan बोलता है कि तुम कब तक काम करने वाली हो मेरे साथ। वो बोलते हैं कि अभी ग्रैंडपा सिक है और मैं ज़्यादा टाइम तक तुम्हारे साथ काम कर नहीं सकती, मुझे स्कूल की छुट्टी है ना, उस टाइम तक मैं तुम्हारे साथ काम करूँगी। और अभी मैं एक काम इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मैं अपने प्यार करने वालों के लिए एक कंफर्टेबल लाइफ चाहती हूँ। ये सुनने के बाद donovan बोलता है कि हाँ, मैं भी अपना काम इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं अपने प्यार करने वालों के लिए कुछ चाहता हूँ। तब यहाँ पर पैम के माइंड में मारिया आती है और उसके बाद दिखाया जाता है यहाँ पर वो बोलता है कि पता है मैं ना बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होना चाहता हूँ ताकि उसे पता चले मैं हूँ और मेरे बारे में जानने के बाद वो मेरे पास वापस आ जाए, ऐसा वो बोला था। वो पूछती कि किसके बारे में बात कर रहे हो और उसके बाद वो अपना लॉकेट ऐसे देखता है और वो बोलता है कि जब भी मैं लॉकेट देखता हूँ ना मुझे ऐसा फील होता है कि वो मेरे पास ही है, कहीं मेरे आसपास और मुझे देख रही है। ये बोलने के बाद स्माइल करता है, उसे पता चलता है हाँ ये मारिया के बारे में बात कर रहा है एंड ऑब्वियसली उसे बुरा तो लग रहा था लेकिन वो बोलती नहीं है। और उसके बाद यहाँ पर वो बोलता है कि लेकिन अभी मुझे अपने काम से ना प्यार होने लगा है क्योंकि तुम हो मेरे साथ ये बोलने के बाद वो बोलती है कि रुको रुको, तुम ये सब क्यों बोल रहे हो, इसकी वजह से तुम्हारी गर्लफ्रेंड मेरी जान लेने तो नहीं आएगी ना। ये सुनने के बाद वो बोलता है कि मेरी गर्लफ्रेंड, तो वो बोलते हैं कि हाँ मारिया। तो यहाँ पर donovan बोलता है कि ये तुम क्या बोल रहे हो, मेरी सिस्टर है, उसे मुझ इस बात से क्या प्रॉब्लम होगी और वो मैं मेरी गर्लफ्रेंड कब से हो गई। ये सुनने के बाद वो शॉक हो जाती है और donovan समझ जाता है। वो बोलता है कि एक सेकेंड, तुम्हें लग रहा था वो मेरी गर्लफ्रेंड है, वो चुपचाप कुछ भी नहीं बोलती, नहीं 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 मैं क्यों सोचूंगी ऐसा ऐसा वो बोलती है अपनी बात को कवर करते हुए। और वो बोलता है कि जैसे तुम्हारे साउंड से मुझे ऐसा लग रहा है कि जब मैं single हुए जाने के बाद तुम कुछ ज़्यादा ही खुश हो, क्योंकि ऐसा तुम्हारी साउंड से मुझे फील हो रहा है। और ये सुनने के बाद वो स्माइल करती है और इधर पैम की तो खुशी के ठिकाना ही नहीं था। और यहाँ पर donovan बोलता है कि वो मुझसे पहले थाईलैंड आई थी, वो मेरी बहन है और अभी कहीं गायब हो गई, तो मैं बस उसे ढूंढना चाहता हूँ, ऐसा वो बोलता है। और उसके बाद यहाँ पर पैम सोचती है कि ये कैसी फीलिंग है, अभी मैं इतना सर दर्द कर रहा था, मैं सैड थी, अभी मैं स्माइल कर रही हूँ, पागल की तरह मूड स्विंग हो रहा है मेरा, ये सब इसलिए है क्या क्योंकि मेरे दिल में उसके लिए फीलिंग है या फिर ये प्यार के लिए वजह से क्या है, ऐसा सोच के अपने आप के अपने आप को ऐसे क्वेश्चन कर रही थी। donovan उसे पूछता है कि तुम किंडरगार्टन टीचर हो ना, तो जैसे छोटे बच्चों को सॉन्ग सुनाती हो, चलो मुझे भी सुनाओ। ये सुनने के बाद वो बोलती कि नहीं मेरा साउंड बहुत ख़राब हो रखा है और तुम तो बड़े हो, मैं तुम्हें क्यों सुनाऊंगी। वो बोलता है कि चलो मुझे गाना गा के सुनाओ। और उसके बाद यहाँ पर Pam A B C D करने लग जाती है, मतलब जो किंडरगार्टन स्कूल, मतलब जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, उस लेवल को किंडरगार्टन स्कूल बोला जाता है, तो वही वाला सॉन्ग ऐसे गाने लगती है। लेकिन बंदी पहले ही सो गई थी। donovan को रियलाइज होता है पैम सो गई और उसके बाद वो फ़ोन कट कर देता है और डाक को मैसेज करता है कि ठीक है मैं कल तुम्हारे साथ डिनर पे आने के लिए रेडी हूँ। So guys episode number four and share, मुझे बताओ आपको ये ड्रामा कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। और मैं तो बहुत पसंद कर रही इस ड्रामा को। इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट सेक्शन में नेक्स्ट पार्ट ज़रूर लिख लेना, ताकि मुझे भी ना मोटिवेशन मिले नया वीडियो बनाने का। तो इसके साथ आप लोगों को पता है मैं Thai drama the giver explain कर रही हूँ, वो ड्रामा भी बहुत अमेजिंग सा है और इसी साल उसको best drama of the year का अवार्ड भी मिला था। तो प्लीज़ गाइज आप लोग उस ड्रामा को भी सपोर्ट ज़रूर कर लेना। चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तब तक के लिए thank you so much for watching, love you all.